Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे. Myself, Neha Verma from Magnet Brain. So students, Magnet Brain एक ऐसा YouTube चैनल है जहां आपको kindergarten, means KG से class 12 तक आपको पूरे स्लेविस का वीडियो मिलता है. वो भी 100% free. Yes students, यहां से पढ़ाई करने का, यहां से वीडियो देखने का, आपको कोई भी payment नहीं देना पड़ता. Okay, तो चलो शुरू करते हैं आज की पढ़ाई. Students, हम कर रहे हैं आपका कक्षा 1 का Hindi. आपकी जो NCRT की class 1 की book है ना, Rim Gym. उसकी पूरी पढ़ाई हम यहां करेंगे. So don't worry, right? तो हमने शुरू किया है part 5, जिसका नाम है रसोई घर. हमने इसकी मज़ेदार सी कविता पड़ी थी, है ना, इसका हमने बहुत सारा अभ्यास भी complete कर लिया. इसी का, आगे का अभ्यास हम इस वीडियो में करेंगे. तो क्या है हमारे इस अभ्यास का नाम? किस से क्या काटोगे? माने समझ जाए, दोनों चीज़े हमारी काटने वाली है, लेकिन किस से हम क्या चीज़ काटेंगे, वो हमें यहाँ पर करना है, ठीक है? तो चलो, आगे बढ़ते हैं. तो किस से क्या काटोगे? यहाँ पर कुछ चित्र हैं, उनके नाम भी लिखे हैं, है ना? उसके बाद, यहाँ पर एक टेबल बना है, कैची से, चाकू से, है ना? तो हमारे पास दो चीज़ है, कैची है, और चाकू है, ठीक है? तो आपको क्या करना है? इन चित्र में से, जो जो चीज़े कैची से कटी है, उनका नाम कैची के नीचे लिखोगे, जो जो चीज़े चाकू से कटी है, उनका नाम चाकू के नीचे लिखोगे, ठीक है? तो पहले हम चीज़े देख लेते हैं, चीज़े क्या क्या हैं हमारे पास? कपड़ा कपड़ा, जो कपड़े हम पहनते हैं ठीक है, कागज ठीक है, आम रसीला, रसीला, आम ये है बैंगन सबजी, ठीक है, बैंगन ये क्या है? सेब ठीक है, ये है रसी, ठीक है students और ये है गन्ना शुगर केन, सمज गए आप तो ये चीजे हमारे पास हैं अब इसमें से जो जो चीजे कैची से कटेंगी वो हम लिख लेंगे जो चीजे चाकू से कटेंगी वो हम लिख लेंगे ठीक है? तो चलो हम खोलते हैं अपना टेबल पहले हम लिखेंगे वो चीजे जो कैची से कटेंगी ठीक है तो चलो आगे बढ़ते हैं तो कपड़ा कपड़ा कैची से कटता है Students के चाको से कटता है कपड़ा कैची से कटता है है ना तो हम यहाँ कैची के नीचे लिख देंगे कपड़ा Number 1 क्या हो जाएगा कपड़ा में आखी मात्रा तो क्या हो गया ये कपड़ा ठीक है अब देखो और अच्छा कागज कैची से कटता है कि चाकू से कैची से ठीक है तो हम यहां लिख देंगे दूसर नमबर टू पे कागज क क में आ की मातरा का ग ज और बिंदी तो क्या हो जाएगा ज कागज ठीक है उसके बाद देखो क्या आम कटेगा कैची से नहीं, बैंगन कटेगा नहीं, सेप कटेगा नहीं, रसी कटेगी क्या कैची से, येस काट के देखना, रसी किसे कटेगी कैची से है ना, तो हम लिख देते हैं रसी सो नमबर थ्री पे हमारी हो गई र, आधा स, दूस पूरा स, सामे बड़ी की मातरा, रसी ठीक है स्टूडेंस, तो कैची से हमारी कौन-कौन सी चीज़े कटी, कपडा कटा, कागस कटा और रसी कटी ठीक है, अब हम आते हैं चाकू से, देखो, और कोई चीज तो नहीं कटीगी, क्या चीज़े, गन्ना कटीगा क्या, नहीं अब देखो, कपड़ा, कागज और रसी चले गई आम किस से कटेगा? चाकू से कटेगा ठीक है? बैंगन किस से कटेगा? चाकू से कटेगा सेब किस से कटेगा? चाकू से कटेगा गन्ना किस से कटेगा? चाकू से कटेगा है न? तो चलो, इनको चाकू के नीचे सबसे पहले क्या था हमारा आम So students, आम कटेगा Yes, तो हम आम, आम किस से कटेगा? चाकू से, ठीक है? उसके बाद क्या था? बैंगन, तो बैंगन किस से कटेगा? चाकू, कोई भी सबजी students कटी है चाकू से, कैची से नहीं उसके बाद क्या था? सेब, तो सेब कटेगा चाकू से, कैची से नहीं उसके बाद क्या था? गन्ना, तो गन्ना भी किस से कटेगा? चाकू से, ठीक है? तो देखा आपने, हमने बहुत सारी चीजे, यह जितनी चीजे थी इनको हमने अच्छे से देखा, समझा और फिर इनको दो पार्ट में डिवाइट कर दिया जो जो चीजे कैची से कटी हैं उन्हें कैची के नीचे लिखा जैसे कपड़ा, कागज, रसी है ना, जो जो चीजे चाकू से कटी हैं हमने उने चाकों के नीचे लिख दिया जैसे आम, बैंगन, सेब, गन्ना है ना बहुत easy है लेकिन students इससे आपकी knowledge कितनी बढ़ गई आपने चीजों को देखा, उनको पहचाना और आपको ये भी पता चल गया कि कौन सी चीज किस चीज से काटी जाती है ठीक है, समझ गए, तो बस ये अभ्यास अपनी बुक में कर लो अच्छे से लिखना students, इससे आपकी handwriting भी improve होगी अक्षरों का ग्यान भी होगा, आपकी लिखाई, आपकी handwriting भी अच्छी होगी ठीक है, तो ये जो वीडियो है, इसका explanation इस अभ्यास का जो explanation है, वो आपको magnet brain की website पर मिल जाएगा Google खोलना, Google में www.magnetbrains.com डालना, ये page खुलेगा इसमें नीचे classes दी गई है, ओके, class 1 पे पढ़ते हो आप, class 1 चूज करो आपको यहाँ पे आपके सारे subject मिल जाएंगे, हिंदी पढ़ना है, हिंदी पे क्लिक करो हिंदी की book open हो जाएगी, यहाँ पे topic wise सारे chapter आपको मिल जाएंगे, from class 1 ठीक है, तो बस चिंता करने की कुल बात ही नहीं है, website खोलो, पढ़ाई करो ठीक है, यह सब आपको मिलता है magnet brains पर, यहाँ पर students आपको kindergarten से class 12 तक online school education बिलकुल free में मिलती है, ठीक है, तो बस पढ़ाई करते रहें, आगे का अभ्यास हम next video में करेंगे, till then, bye bye, take care